Hello and welcome student again in my new class. तो स्टूडेंट आज की जो Class है हमारी english की Class है, इसमें हम 9th Class की जो english है उसकी सेकंड Poem जो है वो करने वाले हैं। तो सेकंड Poem का नाम है विंड्स। तो इससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैं हूं प्रमोद, प्रमोद राजपूत, और आप देख रहे हैं Rajput Education चैनल। तो चलिए स्टूडेंट Poem से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पो-, पहले Poem का नाम जो है उसी से स्टार्ट करते हैं। तो Poem का नाम है विंड्स, वी आई एन प्लस में D, win plus D, wind. अब स्टूडेंट Wind जो है नाउन और वर्ब दोनों में यूज़ होता है। तो Wind जब हम नाउन में यूज़ करते हैं तो उसका मीनिंग होता है air, ब्रीज, स्टॉर्म। एक्चुअली जो air होती है उसकी मूवमेंट के बेस पे उसके नाम होते हैं। अगर मान लीजिए सुहानी हवा चल रही है तो हम उसको ब्रीज कहते हैं, लेकिन अगर हवा बहुत तेज़ है, डिस्ट्रक्टिव है, तो हम उसको स्टॉर्म भी कहते हैं। अब Wind को अगर वर्ब में देखें तो वर्ब में इसका मतलब होता है रैप, ट्विस्ट, बैंड, इस तरह से। hindi में विंड्स को हम कहेंगे हवा, पवन, समीर या वायु। तो इस Poem में जो पोएट है वो ये कहना चाहता है कि अगर हमें जीवन में सफल होना है तो हमें शरीर और मन दोनों से मजबूत होना चाहिए। We must strong as body as well as mind. अब अगर हम मजबूत हैं शरीर और मन दोनों से तो हमारे आने वाली सामने वाली जो हमारे समस्या आती हैं वो समस्या भी हमारे लिए अपॉर्चुनिटीज़ प्रूव होती है। लेकिन अगर अब हम कमज़ोर होते हैं तो हमारे सामने आने वाली जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं, जो मौके हैं, जो अवसर आते हैं, वो भी हमारे लिए समस्या बन जाते हैं। तो इस सब्जेक्ट को पोएट ने Wind के माध्यम से हमें समझाने का प्रयास किया है, ट्राई किया है। तो सबसे पहले Poem को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो Wind कम सॉफ्टली, तो हवा धीरे से बहो। Don't break the shutters of the windows, don't break the shutter of windows. Windows खिड़कियों के जो पल्ले होते हैं, खिड़कियों के जो पट होते हैं, जो खिड़कियों के जो हिस्से होते हैं जिनको हम खोलते हैं बंद करते हैं, उनको मत तोड़ो। Don't break the shutter of the windows. Don't scatter the paper. Scatter होता है स्प्रेड, फैला देना पेपर्स, तो पेपर को, कागजों को मत फैलाओ। Don't throw down the book on the shelf. अलमारी में जो बुकें हैं उनको नीचे मत गिराओ। Don't throw down, नीचे मत गिराओ। There look what you did.
यहाँ देखो तुमने क्या किया। You threw them all down, ये सब तुमने नीचे गिरा दी। You tore the page of the books, तो पुस्तकों के जो पेज हैं वो आपने फाड़ डाले। टोर जो है टीयर की सेकंड फॉर्म है। You brought rain again, तुम फिर से वर्षा ले आई। ब्रोट जो है ब्रिंग की सेकंड फॉर्म है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो एक खास बात है, यू का इस्तेमाल किया है। तो पोएट ने Poem में यू का इस्तेमाल किया है, यू उसने इस्तेमाल किया है एज ए Wind, तो Wind को वो यू कह के बात कर रहा है। अब सेकंड पैराग्राफ में अगर हम इसको देखें तो सेकंड पैराग्राफ इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा वर्ड डिफिकल्ट है, लेकिन इसको भी समझते हैं। You are very clever at poking fun at weakling. तो पोकिंग फन का मतलब होता है मजाक उड़ाना, और वीकलिंग्स होता है कमज़ोर चीज़ें, कमज़ोर व्यक्ति, कमज़ोर वस्तुएं। तो you are clever, तो तुम बहुत चतुर हो और कमज़ोरों का मजाक उड़ाती हो। Frail, crumbling houses, crumbling door, crumbling rafters. Frail का मतलब क्या होता है? नष्ट करना, तोड़ना। क्रम्बलिंग का मतलब होता है कमज़ोर, जो जर्जर हो गया, जो पुरानी स्थिति में कमज़ोर हो गए। तो फ्रेल तो तुम नष्ट कर देते हो क्या? कमज़ोर हाउसेज जो घर हैं, क्रम्बलिंग डोर्स कमज़ोर दरवाजे, क्रम्बलिंग रेफ्टर्स जो पुराने और कमज़ोर जो बीम्स होते हैं, मकान के जो बीम्स होते हैं, उनको तुम नष्ट करती हो। Crumbling woods, crumbling bodies, crumbling lives. तो क्रम्बलिंग वुड्स का मतलब पेड़ों को नष्ट कर देती हो, बॉडी शरीरों को और जीवन को, क्रम्बलिंग हार्ट्स और दिलों को भी नष्ट करती हो, दिलों को तोड़ देती है, उदासी भर देती हो। तो उदासी क्यों भरती है दिलों में? क्योंकि हवा जो है हमें बहुत नुकसान पहुंचाती है, दरवाज़ों को, रैफ्टर, हाउसेस, जंगलों को, तो इससे दिलों में उदासी और परेशानी पैदा होती है। The wind god winnows and crush them all. तो विनोज का मतलब होता है छानना, बिनना, अलग करना। तो जैसे आप पिक्चर में देख सकते हैं, विनोज का मतलब अलग करने की प्रक्रिया होती है। तो जो Wind गॉड है वो क्या करते हैं? कमज़ोरों को अलग करते हैं और क्रैश देम ऑल, और उनको नष्ट कर देते हैं, कुचल देते हैं। क्रश का मतलब होता है कुचलना। अब इसका नेक्स्ट पैराग्राफ देखते हैं। He did not do what you tell him, तो तुम जैसा कहते हो ये वैसा नहीं करती। So come let's build strong home, तो चलिए आइए मजबूत घर बनाएं। Let's joint the door firmly, दरवाज़ों को मजबूती से जोड़ें। Practice to firm the body, शरीर को मजबूत बनाएं। मेक the heart steadfast, और दिलों को दृढ़ बनाएं।
Do this and the wind will be friends with us. अगर हम ऐसा करते हैं, do this, अगर ऐसा करेंगे तो कैसा करने के लिए कह रहा है पोएट? पोएट कह रहा है स्ट्रॉन्ग हाउस बिल्ड कीजिए, दरवाज़ों को फर्मली लगाइए और बॉडी और साथ में हार्ट को मजबूत कीजिए। और यदि अगर हम ऐसा करते हैं, do this and the wind will be friend with us, तो हवा हमारी मित्र बन जाती है, फ्रेंड बन जाती है। The wind blow out weak fires, जो कमज़ोर आग होती है, छोटी आग होती है, तो हवा उसको बुझा देती है, समाप्त कर देती है। इट मेक स्ट्रोंग, लेकिन क्या है, स्ट्रोंग करती है फायर को। कौन सी फायर को? जो फायर तेज होती है, तो तेज फायर को हवा जो है और बढ़ा देती है। रोयर मतलब दहाड़ने के लिए इस्तेमाल होता है और फ्लरिश का मतलब पोषण, पालन पोषण करना, तो उसको और बढ़ा देती है। His friendship is good, तो वायु से, Wind से जो दोस्ती करते हैं तो वो गुड, अच्छी होती है। We praise him every day, तो हम उसकी रोज़ प्रशंसा करते हैं। अब ये जो लास्ट की लाइन है, we praise him every day, इसका मीनिंग ये है कि जो हम air की बात कर रहे हैं तो air जो जैसे गैसेज ऑक्सीजन होती हैं, तो आप जानते हैं ऑक्सीजन जो है हमारे जीवन नॉन और लिविंग थिंग्स डायरेक्टली इनडायरेक्टली दोनों के लिए ज़रूरी होती है। तो लिविंग थिंग्स जैसे animals, human beings and plants, उसके लिए ऑक्सीजन मोस्ट इम्पोर्टेंट होती है। तो हम प्रतिपल उसका इस्तेमाल करते हैं और एक अहोभाव से भरते हैं, क्योंकि इसके बिना हमारा जीवन संभव नहीं है। तो इस तरह से पोएट कहता है we praise him every day. तो चलिए ये Poem होगी। अब इसके वर्ड मीनिंग देखते हैं, क्योंकि इसमें काफ़ी वर्ड ऐसे आए हुए हैं जो कॉमन नहीं है। तो अगर आप उसके मीनिंग देखेंगे तो थोड़ा सा आपको Poem और ईजी लगेगी। तो वर्ड मीनिंग्स में हम जो देखते हैं पहले, तो सबसे पहले वर्ड है सॉफ्टली। सॉफ्टली वर्ड सॉफ्ट बना है, जेंटल भी कह सकते हैं इसको, जेंटल, जेंटली, धीरे से, स्लोली। सेकंड है शटर्स। शटर्स क्या होते हैं? पट, दरवाजे जो होते हैं, जैसे हमारा दरवाजे या खिड़कियाँ होती हैं तो जो पल्ला होता है एक साइड का जिसको हम खोलते या बंद करते हैं, उसके लिए शटर शब्द का इस्तेमाल किया है। स्क्रैटर होता है स्प्रेड, फैलाना, बिखेर देना, अलग अलग कर देना। सेल्फ अलमीरा, hindi में जैसे हम अलमारी कहते हैं, तो अलमीरा के लिए इस्तेमाल किया है। ऐसी अलमीरा यहाँ पे जो बुक्स के लिए यूज़ होती है। टोर, जैसे मैंने आपको बताया, टीयर की सेकंड फॉर्म है, फाड़ देना, फाड़ दिया। पोकिंग फंस का मतलब होता है सताना, मजाक उड़ाना, मजाक करना। वीकलिंग, वीक पर्सन और वस्तु के लिए आता है, दुर्लभ वस्तुएं जो होती हैं या व्यक्ति जो होते हैं। फ्रेल शब्द है ईजिली ब्रोकन, आसानी से जो टूटने वाली चीज़ें होती हैं, तो जैसे हवा जो है कमज़ोर चीज़ों को आसानी से तोड़ देती है, फ्रेल। रेफ्टर्स होता है बीम्स, जो मकानों में बीम्स का इस्तेमाल करते हैं उसके लिए रेफ्टर शब्द का इस्तेमाल किया गया है। क्रम्बलिंग हार्ट्स का मतलब उदास और निराश मन।
विनोज, विनोज होता है ब्लो ग्रेन्स, ग्रेन्स को जो उसके छिलके से अलग करते हैं तो उसको विनोज कहते हैं। फर्म होता है मेक स्ट्रॉन्ग, मजबूत बनाना, बलिष्ठ बनना। और उसके बाद है स्टेड फास्ट, इसका मतलब होता है दृढ़ होना। दृढ़ होने का मतलब होता है मेंटली स्ट्रॉन्ग होना। आप फ्लरिश जो लास्ट का वर्ड है फ्लरिश, फ्लरिश का मतलब होता है उन्नीत, उन्नीत होना, समृद्ध होना, तो उन्नति, समृद्ध होना। आप इसमें साथ में कुछ लिटरेसी जो डिवाइसेस है Poem में वो भी देखते हैं। तो लिटरेसी डिवाइस जो है सबसे पहले है राइम स्कीम। तो राइम स्कीम क्या है? तो there is no rhyme scheme in this poem. तो इस Poem में हमारे पास कोई राइमिंग स्कीम नहीं है, यानी कि पोएट ने कोई राइमिंग स्कीम का यूज़ नहीं किया है। सेकंड है पर्सोनिफिकेशन। पर्सोनिफिकेशन इस Poem में है। तो wind has been personifi personified, he is treating wind as a person. तो पोएट ने Wind को एज ए पर्सन यूज़ किया, यू, ही, इस तरह के शब्द यूज़ किए जिससे हमें पता चलता है कि वो जो Wind से बात कर रहा है, Wind के बारे में बता रहा है, तो एज ए पर्सन बात कर रहा है। थर्ड जो पॉइंट है वो है रेपिटेशन। तो रेपिटेशन वर्ड में आपने सेकंड पैराग्राफ में देखा होगा क्रम्बलिंग जो वर्ड है वो रिपीट हुआ है। तो crumbling is repeated many time to lie emphasise. तो क्रम्बलिंग वर्ड जो है रिपीट हुआ है। आप सिंबॉलिक जो होता है, सिंबोलिज्म होता है, symbolism mean that the thing refer to something other things. तो किसी चीज़ को हम रेफर करते हैं किसी दूसरी चीज़ के लिए, उसके लिए। तो यहाँ पे Wind इज ए सिंबल। तो स्टूडेंट ये हमारा थर्ड पार्ट है, इसमें हम क्वेश्चन आंसर्स देखेंगे। तो मैंने कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रखे हैं जो आपको हेल्पफुल होंगे। जैसे पहला क्वेश्चन है what is the story idea. Story idea central idea भी बोलते हैं इसको। तो story आइडिया जो Poem का है वो क्या है, मतलब पोएट जो है इस Poem में क्या कहना चाहता है। तो पहले क्वेश्चन में the poet advise us to be strong. तो कवि हमें सलाह देता है मजबूत होने की, मन से और साथ साथ शरीर से। The Wind, तो जो Wind का इस्तेमाल किया है वो एक सिंबल के रूप में किया है, डिफ़िकल्टीज एंड चैलेंज। हमारे जीवन में जो डिफ़िकल्टीज, परेशानियाँ आती हैं, जो चुनौतियाँ आती हैं, उसका एक सिंबल इस्तेमाल किया है Wind को। That we face in our life, जो हम अपने जीवन में फेस करते हैं। द पोएट सजेस्ट, तो पोएट हमें सजेस्ट करते हैं that we should face them boldly, हमें साहस के साथ इनका सामना करना चाहिए। And stay firm in difficult situation, और जब समस्या गंभीर होती है, हम समस्या में होते हैं, तो हमें मजबूती से उनका सामना करना चाहिए। सेकंड क्वेश्चन में देखिए, what do the last four line lines of the poem mean to you. तो लास्ट की जो फोर लाइंस हैं उसका मीनिंग क्या है आपके लिए। तो the last four lines give a very powerful message. तो कवि ने जो लास्ट की फोर लाइन है वो एक मैसेज के लिए यूज़ की हैं। दे से, That the wind that blow weak fire, तो जो कमज़ोर आग को बुझा देती है, इज़ द सेम Wind, और वही हवा मेक स्ट्रॉन्ग फायर, तो स्ट्रॉन्ग फायर को वो और मजबूत कर देती है। यानी कि फायर सेम है लेकिन कमज़ोर फायर को वो मिटा देती है, और जबकि मजबूत जो आग होती है उसको और मजबूती देती है। अब इसका मीनिंग क्या है? तो इसका मीनिंग ये है कि that the weak people are broken by force, तो कमज़ोर लोग जो हैं दबाव पड़ने पर, समस्या में आने पर टूट जाते हैं मन से। But the people who are strong, लेकिन जो व्यक्ति स्ट्रोंग होते हैं शरीर से और मन से, वो और मजबूत हो जाते हैं बल आने पर, समस्या आने पर, समस्या का सामना करते समय, लेकिन फोर्स वही होती है। So the friendship with the wind और a strong force is good. We have to just stay strong. तो हमें क्या करना होता है, सिर्फ strong mentally as well as physically. अगर हम मेंटली और फिजिकली स्ट्रॉन्ग हैं तो वही फोर्स हमारे लिए गुड वे में यूज हो सकती है। अब थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। तो थर्ड क्वेश्चन में जो है, जो पोएट हैं वो कहते हैं we praise him every day. तो जैसे मैंने लास्ट की लाइन को भी आपको Poem में भी डिस्क्राइब करके बताया था, we praise him every day, ये क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में भी आता है। तो इसमें आपने इस लाइन का मीनिंग बताना है, we praise him every day, इस लाइन का मीनिंग क्या है। हुम डू वी प्रेज, हम किससे प्रेज कर रहे हैं और वाई, और क्यों कर रहे हैं। तो वी प्रेज, प्रेज शब्द का मतलब होता है प्रशंसा करना, तारीफ करना। तो we praise the wind every day, we praise the wind because it give us strength, क्योंकि वो हमें शक्ति देती है। It is the source of our life, हमारे जीवन का स्रोत है। For all living things including the plants. As long as wind is our friend, तो जब तक Winds हमारी फ्रेंड्स होती है, मित्र होती है, इट इज़ वेरी गुड, तो ये बहुत अच्छा रहता है। So we praise it daily, इसलिए हम रोज़ इसकी प्रशंसा करते हैं। अब लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये भी एक इंपॉर्टेंट लाइन है आपकी Poem की, winnows and crush them all. तो ये Poem में आई है, तो इसका मतलब होता है चुनना और नष्ट कर देना, चुनना और नष्ट कर देना। तो the wind, wind god winnows and crush them all, how, तो कैसे? तो winnowing mean blowing a current of air through grain in order to remove the, तो blowing a current of air, तो हवा का जो एक माध्यम होता है उससे क्या करते हैं, ग्रेन जो होते हैं, चावल वगैरह या गेहूँ जो होते हैं, तो उसको हम दानों को अलग कर लेते हैं और जो उसके छिलके होते हैं, छिलके जो चैफ वगैरह होते हैं उसमें छिलके वो अलग हो जाते हैं, तो उसमें हम हवा की हेल्प लेते हैं। इन द सेम वे, और बिल्कुल उसी तरह से a strong wind in the form of storm remove all sort of weaklings, तो जो स्टॉर्म होता है वो क्या करता है, सभी तरह की जो कमज़ोर चीज़ें होती हैं, all sort of feelings from the world, तो पूरी दुनिया में जो आज कभी कमज़ोर चीज़ें होती हैं, एंड लीव ओनली दोज, तो सिर्फ वही चीज़ें रह जाती हैं who are strong and can face the storm. तो वही चीज़ें जीवित रहती हैं, लंबे समय तक चलती हैं, जो विंड्स को फेस कर सकती हैं, स्टॉर्म को फेस कर सकती हैं। ये अब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगा किसी नए सब्जेक्ट के साथ। तब तक के लिए बाय।